सभी सुंदरसाथ को कोटान कोट प्रेम प्रणाम। सुंदरसाथजी, पिछले वीडियो में हमने श्री सनंद ग्रंथ का प्रकरण 18 की 14 तक की चौपाई का पाठ पूर्ण किया था। आज हम आगे की चौपाई का पाठ करेंगे। सुंदरसाथजी, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और जो भी सुंदर साथ आपके साथ जुड़े हुए हों उन सबको भी यह वीडियो अवश्य शेयर करें। सुंदरसाथजी, जिन्होंने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वे प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। एक नई कोई आवत सो कहावत आप अबूझ, दूजी ताए समझावने ले बैठत सब सूझ। यदि कोई नया उपदेशक मिल जाए तो वह उपदेश के समक्ष स्वयं को अज्ञानी मानता है। वह उपदेशक भी ज्ञानी बनकर उन्हें समझाने लगता है। वचन करड़े कोई कहे, किन सो सहे न जाए। पीछे कल्पे दोऊं कलकले, वाको अमल यो ले जाए। यदि उपदेश देते हुए कोई कठोर शब्दों का प्रयोग करता है तो वह किसी से भी सहा नहीं जाता। बाद में श्रोता और वक्ता पछता कर दुखी होते हैं। इस प्रकार उन सबको माया का नशा खींच कर ले जाता है। लर खीज रोए रुलावही, दुख देखे दो जन। जागे पीछे जो देखिए, तो कमी न माहे किन्न। लड़ झगड़ कर तथा स्वयं रोते हुए और दूसरों को रुलाते हुए उपदेशक तथा श्रोता दोनों ही दुखी होते हैं। परंतु जब जागृत होकर देखते हैं तो ज्ञात होता है कि श्रोता तथा वक्ता दोनों में से किसी में भी कोई कमी नहीं है। हासी होसी मोमिनो, इन खेल के रस रंग। पूर बिना बहे जात है, कोई खेच निकाले अभंग। हे ब्रह्मात्माओं, ऐसी मायावी खेल के रंग में रंगे हुए तुम्हारी अवश्य हंसी होगी। सब लोग मोह सागर के जलहीन प्रवाह में बहते जा रहे जीवों को खींचकर बाहर निकाल सकता है।
न जल ना कछु पूर है, कौन बहे कौन आड़ी होए। ए अमल इन जीमिका, तुम्हें देखावत विध दोए। इस भवसागर में न तो जल है न उसका प्रवाह ही है। इसमें कौन बह रहा है और कौन किसको संभाल रहा है, इस भूमि का नशा ही कुछ ऐसा है जो तुम्हें दोनों प्रकार से दिखाया जा रहा है। होसी खुशाली मोमिनो, करसी मिल कलोल। ए हासी या विध की, कोई नाही खेल इन तोल। हे ब्रह्मात्माओं, जागृत होने पर तुम्हारे अंदर प्रसन्नता छा जाएगी, तब तुम सब मिलकर आनंद विनोद करोगी। यह हंसी ही इस प्रकार की है कि इसके समान अन्य कोई खेल ही नहीं है। ए खेल देखो हासी का, आसमान लो पाताल। फल फूल पात न दरखत, काष्ठ तुचा मूल न डाल। पाताल से वैकुंठ पर्यंत फैले हुए इस हंसी के खेल को देखो। इस संसार रूपी वृक्ष में फल, फूल, पत्ते, तना, छाल, मूल तथा डालियाँ कुछ भी तो नहीं है। ए वृक्ष तो या विध का, ताको फल चाहे सब कोए। फेर फेर लेने दौड़ ही, ए हासी या विध होए। यहाँ संसार रूपी वृक्ष ही इस प्रकार का है, फिर भी सब लोग उसका सुख रूपी फल प्राप्त करना चाहते हैं, इसीलिए बार बार सुख प्राप्त करने के लिए दौड़ते हैं। इस प्रकार हंसी होती है। बंध ना खुले बिना बांधे, जो खोले फेर फेर। ए बूत कुदरत देख के, गैया आप खसम बिसर। यो कोई बांधे हुए बंधन नहीं है, इसीलिए बार बार खोलने का प्रयत्न करने पर भी ये खुलते नहीं हैं। इन प्राकृतिक रचनाओं को देखकर ब्रह्म आत्माएं स्वयं को तथा धाम धनी को भूल गई है।
अब याद करो खसम को, छोड़ो नींद विकार, पहचान कराए इमाम सो, सुफल करूं अवतार। हे ब्रह्मात्माओं, अब तुम अपने प्रियतम धनी का स्मरण करो। तुम इस मायावी निंद्रा के विकारों का परित्याग करो। सतगुरु की पहचान करवा कर मैं तुम्हारा जीव सफल बना देता हूँ। वतन खसम दिखाए के और अपनी असल पहचान, इमाम नूर रोशन करके उड़ाए देवूं उन्मान। मैं तुम्हें धाम धनी का मूल घर paramdham दिखाकर अपने मूल स्वरूप की पहचान करवा देता हूँ और सतगुरु के ज्ञान का प्रकाश फैलाकर तुम्हारे मन के संदेह को मिटा देता हूँ। हक्के कहया अरवाहो उतरते, हम बैठे बीच लाहुत, तुम अरस भूलो आप हमको, देखो नहीं बीच ना सुत। हे ब्रह्मात्माओं, इस संसार में आने से पूर्व जब हम सब paramdham में बैठी थी, तब धामधनी ने कहा था कि संसार में जाकर तुम paramdham को, स्वयं को तथा मुझे भी भूल जाओगी और नश्वर जगत के अतिरिक्त कुछ भी नहीं देखोगी, अर्थात उसी को सत्य मानोगी। हम अरस रूहे आशिक, हक मासुक भूले क्यों कर, क्या चले खेल फरेब का, तुम आगू देत हो खबर। तब तुमने कहा था कि हम paramdham की आत्माएं आपकी चाह हैं, आप हमारे प्रियतम हैं, अतः हम आपको कैसे भूल सकती हैं। तब मायावी खेल का प्रभाव हम पर कैसे पड़ेगा, जब आप स्वयं हमें पहले से ही सावधान कर रहे हैं। ए जीमी हासी देख के मोमिन हुजो सावचेत, इमाम को सुख महामती तुमको जगाए के देत। हे ब्रह्मात्माओं, इस हंसी की भूमि को देखकर तुम स्वयं सचेत हो जाओ। महामती तुम्हें जागृत करके सतगुरु प्रदत्त अखंड सुख प्रदान कर रहे हैं। प्रकरण 18 चौपाई 464।
सुंदरसाथजी, इसी के साथ श्री सनंद ग्रंथ का प्रकरण 18 पूर्ण होता है। आगे की वीडियो में हम आगे के प्रकरण का पाठ करेंगे। सुंदरसाथजी, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कर दें। प्रणाम जी।